ख़वर पिपरिया से थाना खेरी काला निवासी महेश कुमार रगवनशी की पुट्री पूजा ने अपने ससुराल वालों के खिलाफ मामला 14-7-2020 को दर्ज कराया है कि ससुराल वालों ने दहेश के लिए प्रताडित किया और कार और एक लाख रुपे की मान की और अब 19-8-2020 को पिता महेश कुमार रगवनशी ने आवेदन दिया है कि पूजा के ससुर ने उन से मिल कर उनको धंकी दी कि रिपोर्ट वापस ले ले नहीं तो महेश कुमार और उनकी बेटी पूजा को जान से मार दिया जाएगा तो निकला उसके बाद उसे प्लहांसी की गूली इंजक्षन देके उन्हें घरब पात कर वा दिया इसके बाद बच्ची को होसाने के बाद पता लगा हमें बाब मेंतारों को कोई पता ने दिया ना फोन किया और दहेज मांगा थे महारठ ठोकत थे इसके कारण बुजे कित से रखना नाहीं चाहते पागल भी बोलते थे पागल का बनवाने कहां ले गया है पाड़े जी के पाणडे फटेल होस्ञगबाद में अच्छा अभी एविती कि क्या सास्वास बढ़ियां है लड़की अब घरे भी ऐसे परेशान है घर पड़ी अच्छा तो ले जाना ही पुलिस हम जाते हैं के देती पकड़ेंगे पकड़ेंगे अभी तो पकड़ें नहीं रहे हैं कितना समय हो गया लगवाग इसको हो गया हमने चवदातारीक मंगलवाराम रपोर्ट करी थी कि मतलब एक महीने के आज पास हो गया हाँ जादी हो गया है चाहुता साथ में अधिग कि मेरा नाम पूजर अपानसी प्रती का नाम मीधिस रंगणसी तो संसी निम्हेला हुसंगवाद तो संस्गवाद तो से पे अपने मुझे अघंवाद कि अधर से लेगा मुझे पिराई बेंटे अस्पतार लेगा फिर से और उने मुझे सूजी लगवा दी गोली को लादी और फिर पागार की लिपोर्ट बना दी चार तारी को अधिर बनागा कि सिर्वाई गोड़िस रवाई इनकरकिन ले थे पागा थे सूजी आएर बरे महां आबी अधिस्ता आइए आइंगो कि मुझे जोशाएं प्रणवा अधिक लागाई अधिकला मुझे लागारें तो वो जांभाणि कुछा इसान जांगे अधिका शुटार थास्पतार उदार से चल तिक लेगा तो दिराज बेट पपिक लेगा ओपिधा दराज सब्सक्राइब दबाद हबर भारत वर्ष के लिए पिपरिया से नवनीत परसाई की रिपोर्ट अपने शहर अपने प्रदेश की ताजा हबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पेल आइकन दबाना न भूले क्योंकि हबर हमारी पैसला जनतंत्र का